तो शरी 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 नमस्कार वेल्कम बैक वांस अगेन तो मैं यूटीव चैनल जिसका नाम है ड्राइ लायन वी ड्राइफर नॉलेज अड्र बी एलायन टू गेट दोस्तो असमय में थोड़ी देर के लिए कुछ सोच में पढ़ गया था कि सोच के सी सोच है सी कि अभी कुछी देर पहले एक 25 किलो का चावल का बोरा था तो मेरी ममी ने कहा इसे उठा दो तो मैंने बहुत तुम उठा लो तो ममी प्यार से बोलती है बेटा में इसे कहां उठा सकता हूँ तुम्हें उठाना पड़े तो में गया कोशिस किया जादा होता है दिमाग में घंटी बजा सोचा कुछ देर रिशर्च किया और फिर जो निकला बहुत ही बड़ा इंट्रेस्टिंग ही निकला जो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में हम दोग बात करेंगे इसी के बारे में कि why men are physically more stronger than women so let's start the video दोस्तों अगर पूरुष लोग महिलाओं से ज्यादा फिजिकली stronger होते हैं उसके पीछे पांच में कारण है क्या का है चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जो है उसके पीछे कारण है टेस्टोस्टिरन जी हाँ मैं बात कराण टेस्टोस्टिरन का यह महाराज वही है जो मेल हर्मोन के नाम से भी जाना दाता है यह वहीं है जो 13 साल यानि की पीवरिटी के आसपास मेल कांदर जब जहरना सुरू हो जाता है तो लड़का इधार-उदर का काम जहरना सुरू कर देता है पता है मैं क्या बल रहा हूं आप समझ रहा हूँ तो हम बात करने हैं तो इस testosterone के वज़े से कैसे male, female से ज़्यादा stronger होता है असल में testosterone हमारा बड़ी में करता है चार main काम सबसे पहले ये क्या करता है कि ये tissue का growth को increase कर देता है कैसे असल में testosterone के वज़े से हम लोग का neurotransmitter का level increase हो जाता है neurotransmitters ये क्या चीज है असल में एक लड़का, जिसका नम टीशू है वो हॉस्टल में रहता है और जो नीरो ट्रास्मिटर है ये डाक बाला है तो क्या हता है नीरो ट्रास्मिटर का लेबल जले बढ़ जाता है मत Versus चार-चार डागबाल हो जाते हैं और हर हर दो-दो घंटे में घर का खबर ले के जाके पहुंचा देते हैं टीशू के पास उस लड़के के पास तो लड़के का दिल खुश रहता है खाता पिता है गूंता है और धिरे-धिरे बढ़ने लगता है वही होता है असल में नीरो ट भरोध केले जतने स Whewari हरमन चाहिए मतलब यह माराज कुद भी बढ़ते हैं दूसरों को सात लेकर बढ़ते हैं मतलब ग्रोध हर्मन का लेबल भी बढ़ा देता है ठेस्टो स्टीन तीसरा क्या कामकार करते हैं यह बह ले 30 बढ़ा देते हैं यह बहता है RBC level बढ़ जाता है केस से इमाजिन कर यह एक pain stand है जिसमें 100 pain अंदर गुजा हुआ है और दूसरा एक pain stand है जिसके अंदर सिर्फ 5 pain है तो यहां मैं बोलूँगा जिसमें 100 pain है उस stand का density जादा है तो इसी से क्या होता है मैं बता रहा हूं कि testosterone bone strength बढ़ा देता है मतलब male लोगों का bone density होता है bone density female के तुलना से जादा होता है जिससे की red blood cell क्योंकि हमाँ लोग का जो RBC है bone के अंदर से बनना सुरू हो जाता है तो bone density बढ़ने से RBC level भी बढ़ता है कभी अगर किसी का आप medical report चेकिंग करेगे क्या करता है जो की यह हमारा काम में आता है चोथा काम क्या करता है असल में यह जो टेस्टोस्टिरोन है यह महराज nuclear receptor नाम के चीज़ होता है DNA में DNA में DNA के अंदर nuclear receptor नाम के कुछ चीज होते हैं यह संपर्ख में रहते हैं और रहने के बाद protein synthesis को बढ़ा देते हैं तो protein synthesis बढ़ने से होता कि जाकी पूछो जीव वालों से क्यूं करते हैं कि protein powder खाने से हुआ मसल्स बढ़ने लगते हैं तो कही ना कही टेस्टोस्ट्यक्राइच फूर्टिन सिंथेसिस को बढ़ा देते हैं जिससे कि हम लोग हालका फुलका नहीं, मोटा सोटा होने लगते हैं, तो ये चार काउं कर देता है हमारे लिए टेस्टोस्टी रहें, उसके बाद हमाते सेकंड पॉइंट में क्यों एक मेल फीमेल से जादा स्ट्रोंग होता है, सेकंड पॉइंट ये है कि मेल का लार्जर मसल फाइबर होता है, फीमेल के तुमाने लार्जर मसल फाइबर, इमाजिन करीए मसल फाइबर एक इटा है और मसल एक घर है, तो आप एसे समझ सकते हैं, कि मेल का मसल बड़े-बड़े इटे से बना है अस कमपेर टू फीमेल इसी का कारण है कि हम लोग ज़्यादा स्ट्रंगर है फीमेल से एक एकस्पेरिमेंट से पता चलता है कि आठ हाजारे से जीन से हैं, जो कि मसल का डवलोमेंट के लिए काम करते हैं और वो मेल के लिए अलग से काम करते हैं फीमेल के लिए अलग से काम करते हैं वही आठाजार जीन है, लेकिन हम लोग के एक male के संपर्ख में आते ही हैं, उसका काम अलग हो जाता है, और female के लिए उसका काम अलग हो जाता है, एक्स्परिमेंट यह भी बोलता है कि अपर हाप बोढी में हमारा जितने मसटल है उसका जेतना स्ट्रेंग ञet Yeah söyled जेतने है उस मसल मसल को जेतना स्ट्रोंग है एक ही मैल RF का कoben्पारिजन करें कि हमा हमारा लवर हाब बड़ी का जितना मसल इसक्रेंग्थ है उसका इसक्सिक्स पर्सेंट हमारा 66 260 है मतलब टोटल देखा जाए करीब करीब आप बेसे देखा जाए तो हम लोग से कहीं लोगं आप कुछोड होता है आज कारण क्या होता पूरुषो का है कहीं पनोब कंधि कुछ वोटा है आज मैं दूर्भा इस कलुप पहत जल्दी होता है, आज यह बहुत जल्दी होता है, चोथा कारण क्या हो सकता है? मेल के लिए चोथा कारण यह है कि हम लोग ज़्यादा स्ट्रंगर है आज क्प्रेटू फीमेल वह है असल में मेल का लॉंग्स बहुत ही ज़्यादा बड़ा होता है आज क्प्रेटू फीमेल, मतलब हम लोग का फृस्बू से वह आकार में बड़ा है जिससे की ओखसेजन इतना उक्सीजेन हमारा ब्लॉड में जाएगा लेडिऊ का उतना नहीं जाएगा तो इसलेए साथ यह ऌता है कि लेडि लोग थोड़ा सा ज़ादा घान करते ही हापने लगते हैं जड़ा से सास स्प्सक्राइब करते हैं कि उनका बड़ी छड़ा सास नहीं लेदे हैं कि उसे ज्यादा oxygen चाहिए और पांचवा कारम क्या है कि हम लोग उनसे ज्यादा stronger है physically पांचवा कारम है evolution का अगर हम हजारों साल का इतिहास देखते आए तो जो males होते हैं मेन होते हैं वो लोग क्या करते हैं ज्यादा तर सिकार के काम में लगे रहते हैं सिकार के भागना दोड़ना बहुती dangerous game खेलना तो और चोटे-चोटे गुरूप में जंगल के अंदर जाना तो ज्यादा से ज्यादा हाड और डेंजरियस क्राम हजारों सालों से इंसाल करते हैं खास करें मेन ठीक है लेकिन फीमेल लोग हजारों सालों पहले से सुश्याल रहे हैं घर में खाना बनाना कपड़े सिलना एक दूसरे से बात करना सब्सक्राइब करते रहते हैं हजारों तो मैंटर फ्रेंड्स यही पांच कारण थे कि ए मेंगा मसल स्ट्रेंग्थ फीमेल से ज्यादा होता है और फिजिकली हम लोग उन इस वाइट के साथ बाबाई